हाय फ्रेंड, नमस्कार, मैं अपूर्वा आज लेके आया हूँ R fifteen M. R fifteen N में क्या क्या खासियत अभी बनाया है। इसका हेडलाइट ठीक same to same M T fifteen जैसा बनाया हुआ है। इसका हैंडल बहुत आर वन जैसा आगे में लो कर दिया है, डाउन कर दिया है बोलिए, और look same to same R one जैसा ही है। ये पीछे वाला हाफ चेसिस जिसको बोलते हैं, हाफ चेसिस भी आर वन जैसा ही है। इसका वर्जन थ्री से बहुत कुछ चेंज कर दिया है। सिमिलर क्या है, सिर्फ आगे वाला व्हील पीछे वाला व्हील सेम टू सेम ही है। पीछे वाला जो बैकलाइट है उसको भी थोड़ा थोड़ा सिमिलर है, मगर उसको भी कंपनी ने चेंज कर दिया है। कंपनी का यही कॉस्ट कटिंग हम मुझे समझ में नहीं आता है, क्योंकि इतना बड़ा गाड़ी में आप लोग कभी किसी पे दो लाख रुपया से ऊपर इन्वेस्ट कर रहे हैं, मगर उसका इंडिकेटर नॉर्मल हो, वो समझ में नहीं आया था कंपनी का क्या रूल्स है। पीछे पे डिस्क ब्रेक, डिस्क ब्रेक का सिस्टम जो पैड है उसको भी चेंज कर दिया है कंपनी ने। देखिए फुटरेस्ट होल्डर जो सब है सब कुछ चेंज कर दिया है। ये देखिए ब्रेक पेडल सिमिलर है, मगर वो फुटरेस्ट होल्डर जिसको पकड़ते हैं फुटरेस्ट उसको चेंज कर दिया। इंजन सेम टू सेम है, इंजन में कोई चेंज नहीं है। जो इंजन गार्ड है उस उसमें भी यामा लिखा हुआ वर्जन थ्री में भी आता है, इसमें भी आ रहा है अभी। ये देखिए साइड पैनल सब थोड़ा सा वो वर्जन थ्री वेट ज़्यादा है, इसका वेट कम है। देखिए इसमें वाईफाई सिस्टम आ गया है अभी। इसका जो चाबी स्विच है वो सब सिमिलर ही आएगा, मगर इसका देखिए ये ब्लू सिस्टम में देखिए बहुत अच्छा किया है। इसका मीटर कंसोल थोड़ा सा डाउन है, डाउन होने से आप लोगों को देखिए देखने में बहुत इजी होगा। इसका हैंडल पोर्शन देखिए, इसका जो सॉकर है सॉकर भी उल्टा कर दिया है, जैसा केटीएम में आता है, आरसी में आता है, उस हिसाब से ही कर दिया है। क्योंकि अभी जो ये जो एम टी फिफ्टीन बाइक है ये यंग जनरेशन के लड़के के लिए बहुत सही है, इसलिए इसको मॉडिफाई करके इसको पूरा चेंज कर दिया है। ये कंपटीशन करने वाला है लगभग एपाची का थ्री टेन के साथ, मगर थ्री टेन का हाई पावर होगा, मगर लुक में देखिएगा एपाची का थ्री टेन के साथ कंपटीशन करने वाला है। आरसी दो सौ के साथ, ढाई सौ के साथ भी कंपटीशन होने वाला है इसका। मगर जो इसका देखिए आप लोग देखिए केटीएम का सर्विस सेंटर बहुत बगल में नहीं है, मगर यामाहा का हर देहात में हर गांव में आपको यामाहा का सर्विस सेंटर मिल जाएगा। आप लोग भी कोई भी भाई केटीएम जो आरसी दो सौ, एक सौ पच्चीस, ढाई सौ लेने जा रहे हैं, एक बार आर, आर फिफ्टीन एम विजिट करके देखिए शोरूम में। शोरूम में जाने के बाद ही आप लोगों को मालूम चलेगा ये कैसा है। ये देखिए ये एक भाई डिलीवरी लेने के लिए आया है। देखिए जो जनरेशन है ये यंग जनरेशन के लिए गाड़ी बनाया हुआ है कंपनी ने। कंपनी में देखिए इसमें बैठने में इसका लाइट कंसोल इतना लुक इतना बढ़िया है। देखिए डिलीवरी के टाइम में देखिए लड़का कितना खुश है इस गाड़ी को डिलीवरी लेने के बाद। आप लोग भी देखिए दो लाख रुपया इन्वेस्ट करने जा रहे हैं, दूसरा का कोई भी बाइक देखने से पहले एक बार आर फिफ्टीन एम विजिट करके आइए। मेरा हिसाब से बहुत अच्छा गाड़ी है, आप लोग ले सकते हैं, क्योंकि यामाहा का गाड़ी में बहुत अच्छा सब कुछ बहुत अच्छा किया है। सिर्फ इंडिकेटर मार्केट से, आफ्टर मार्केट से आप लोग चेंज कर लीजिएगा इस, ठीक है। मगर इसका light R fifteen version three से इसका हेडलाइट कंसोल में लाइट बहुत अच्छा है। आप लोग जाके एक बार विजिट कर सकते हैं शोरूम में, यामाहा का शोरूम में जाके।